दोस्तों, स्वागत है आपका target ssc 2020 में। आज हम स्टार्ट करेंगे Kiran synonyms Series का क्लास नंबर 10। इससे पहले हम 9 क्लास कर चुके हैं, जहाँ पे हमने 450 सिनोनिम कर लिए हैं। क्लास 10 में हम स्टार्ट करेंगे सिनोनिम नंबर 451 से। तो 100% वीडियो आपके लिए यूजफुल होगी अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हो Ssc steno 2020 या फिर और किसी एग्जाम की। तो स्टार्ट करते हैं आज का क्लास नंबर 10 और सिनोनिम नंबर हमारा रहेगा 451। सिनोनिम आपका आज का है 451, वो है इलास्टिक। तो चार ऑप्शन आपके पास दिए हुए हैं। इलास्टिक का सिनोनिम बताना, फ्री होगा, लाइब्रल होगा, फ्लेक्सिबल होगा या फिर ब्रॉड होगा। ठीक है, तो राइट हो जाएगा। इलास्टिक का मतलब क्या होता है? लचीला, यानी ऑप्शन नंबर थर्ड इसका राइट हो जाएगा सिनोनिम फ्लेक्सिबल। बाकी तीन का अगर मीनिंग की बात करें, फ्री मतलब होता है मुफ्त, एंड लाइब्रल मतलब होता है उदार, एंड ब्रॉड मतलब होता है एक लार्ज एरिया आप बोल सकते हो, बड़ा एरिया। ठीक है, ब्रॉड का मतलब लार्ज आप बोल सकते हो, इसका सिनोनिम आप ले सकते हो। तो इलास्टिक का राइट हो जाएगा फ्लेक्सिबल, जिसने भी ऑप्शन नंबर टिक यहाँ पे किया था राइट हो जाएगा। अच्छा, वीडियो को एक प्रैक्टिस की तरह भी आपको करना है। अगर इससे पहले आपने सुनो किया दिया किए हुए हैं तो ये वीडियो आपकी काम करेगी एक प्रैक्टिस की। तो जो भी यहाँ पे प्रैक्टिस करेगा तो वो अपना स्कोर भी वहाँ पे शेयर कर सकता है, कमेंट सेक्शन में बता सकता है। तो 452 की अगर सिनोनिम की बात बोलें तो डिफिडेंट का आपको राइट बताना सिनोनिम, ऑप्शन नंबर 1 है, टिमिड होगा, अनहैप्पी होगा, डिस्कॉर्टियस होगा या फिर जेंटल होगा। डिफिडेंट का मतलब होता है एकदम शाई नेचर वाला, शाई वाला या हिचकिचाने वाला आप बोल सकते हो, शाई नेचर या फिर टिमिड यहाँ पे आएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर 1 इन्होंने दिया हुआ है टिमिड, जो कि इसका राइट हो जाएगा सिनोनिम। बाकी तीन की अगर मीनिंग की बात करें, अनहैप्पी मतलब होता है जो दुखी हो, ना खुश ना हो। डिस्कॉर्टियस, कॉर्टियस का मतलब होता है शिष्टाचार और डिस्कॉर्टियस मतलब होता है अनैतिक, आप बोल सकते हो इसका हिंदी मीनिंग अनैतिक। ठीक है, जेंटल आपको पता है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर 1 इसका राइट था। डिफिडेंट का मतलब होता है कहीं कहीं पे शाई करके भी इसका सिनोनिम आया हुआ है और टेमिड करके भी इन्होंने दिया हुआ है, जिसका मतलब शाई नेचर वाला। ठीक है, या फिर जो हिचकिचाता है आप बोल सकते हो। बात करते हैं 453 की। 453 की अगर बात करें, क्राफ्टी का सिनोनिम बताना है। चार ऑप्शन यहाँ पे दिए हुए हैं, एविल होगा, कनिंग होगा, अनकाइंड होगा या फिर इनफेमस होगा। क्राफ्टी का मतलब क्या होता है? क्राफ्टी मतलब होता है चालाक, चतुर। ठीक है, इसके अकॉर्डिंग देखें तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका राइट सिनोनिम हो जाएगा कनिंग। बाकी तीन के मीनिंग की अगर बात करें तो एविल होता है शैतान, अनकाइंड मतलब होता है जो निर्दयी हो, दयालु ना हो, इनफेमस यानी फेमस के बिल्कुल आपका अपोजिट है, जो फेमस ना, अप्रसिद्ध ना हो, अप्रसिद्ध आप बोल सकते हो इसका हिंदी मीनिंग। तो क्राफ्टी मतलब चालाक होता है, चतुर होता है, तो कनिंग इसका ऑप्शन नंबर सेकंड राइट था सिनोनिम। बात करते हैं 454 की, एग्जॉर्बिटेंट का यहाँ पे राइट सिनोनिम बताना। चार ऑप्शन यहाँ पे दिए हुए हैं, हॉट होगा, रिडिकुलस होगा, एक्सेसिव होगा या फिर थ्रेटिंग होगा। एग्जॉर्बिटेंट का मतलब क्या होता है? मोर देन डिजायर आप बोल लो, मोर देन इनफ आप बोल सकते हो। ठीक है, आवश्यकता से ज़्यादा इसका मीनिंग आता है, अधिक के लिए हम यूज़ करते हैं। इसके अकॉर्डिंग देखें थर्ड ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा सिनोनिम, एक्सेसिव राइट हो जाएगा। बाकी तीन का मीनिंग की देखते हैं, ऑड मतलब क्या होता है? एकदम विचित्र आप बोलोगे या विषम आप बोलोगे। रिडिकुलस मतलब हँसी मजाक वाला, ठीक है, एंड थ्रेटिंग मतलब होता है डरा हुआ या डराना। तो बाकी तीन का मीनिंग हमने देख लिया और एग्जॉर्बिटेंट का राइट सिनोनिम हो जाएगा थर्ड ऑप्शन, इसका मतलब अधिक होता है। 455 की अगर बात करते हैं आज का, पेंचेंट का राइट सिनोनिम बताना, चार ऑप्शन आपके पास है, लाइकिंग होगा, ईगरनेस होगा, डिसेबिलिटी होगा या फिर डिसलाइक होगा। पेंचेंट का मतलब होता है लुभाना, अट्रैक्टिव यानी आकर्षक आप बोलोगे, तो लाइकिंग इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन। लुभावना जो अट्रैक्टिव अट्रैक्ट करता है या फिर जो बहुत ज़्यादा सही अच्छा लगता हो तो वो चीज़ आपका इसका मीनिंग देता है। और ऑप्शन नंबर वन इसका राइट हो जाएगा सिनोनिम लाइकिंग। बाकी तीन के मीनिंग, ईगरनेस मतलब होता है उत्सुक होता है किसी चीज़ को जानने के लिए उत्सुकता, डिसलाइक नापसंद करना, और डिसेबिलिटी होता है अयोग्य या फिर अपंग आप बोलोगे, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर वन इसका राइट था synonym four five four four five five का फर्स्ट ऑप्शन लाइकिंग राइट हो जाएगा। पेंशन का मतलब अट्रैक्टिव बोलो या फिर लाइकिंग बोलो। बात करते हैं फोर फाइव सिक्स का, एफ्लुएंट का राइट सिनोनिम बताना है। फर्स्ट ऑप्शन है प्रेस प्रॉस्पेरस होगा, काइंड होगा, फ्लुएंट होगा या फिर डिस्ट्रीब्यूटरी होगा। एफ्लुएंट का मतलब होता है प्रचुर यानी पर्याप्त आप बोलोगे, संपन्न आप बोलोगे, किसी चीज़ की कमी ना हो वो आप बोल सकते हो। संपन्न, समृद्ध, काफ़ी इसके हिंदी मीनिंग आपका रहता है एफ्लुएंट का। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर वन इसका राइट हो जाएगा प्रॉस्पेरस, ठीक है। बाकी तीन का अगर मीनिंग की बात करें, काइंड मतलब दयालु होता है, फ्लुएंट मतलब होता है एक लहर, एक ताल, तय, ताल में आप बोलो, एक लहर में आप बोलो, या फिर एक लय आप बोल सकते हो लय में। और डिस्ट्रीब्यूटरी मतलब डिस्ट्रीब्यूट से आपका बना हुआ है, एकदम वितरित यानी बटा हुआ, डिस्ट्रीब्यूट करना यानी बांटना, ठीक है, वो चीज़ होता है टैपिड। टैपिड मतलब होता है गर्म जोशी वाला, ठीक है। तो यहाँ पे गर्म का मतलब यहाँ पे हॉट यहाँ पे नहीं होगा इसका सिनोनिम, और इसका राइट अगर सिनोनिम की बात करें तो वार्म इसका राइट हो जाएगा, ठीक है। वार्म मतलब एक प्लीजेंट वे के, प्लीजेंट के बिल्कुल अपोजिट आप बोल सकते हैं इस चीज़ को। टैपिड का मतलब होता है, इसका राइट मीनिंग कहता है sometimes in a way that is not pleasant, ये इसका मीनिंग देता है। और वार्म इसका राइट हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकंड सिनोनिम। बाकी तीन का मीनिंग आपको पता है, कोल्ड आपको पता है ठंडा, और बॉइलिंग मतलब उबाल, उबाला, उबालना, ठीक है। तो फोर फाइव सेवन याद रखना, टैपिट का वार्म इसका राइट सिनोनिम हो जाएगा, ठीक है। फोर फाइव एट की बात करें, कैनी का यहाँ पे क्या आएगा, कैनी का राइट सिनोनिम बताना, ऑब्स्टिनेट होगा, प्राउड होगा, स्टाउट होगा या फिर क्लेवर होगा। कैनी का मतलब ही वही होता है चतुर चालाक आप बोलोगे बिल्कुल, और यहाँ पे इसका राइट सिनोनिम हो जाएगा फोर्थ वाला ऑप्शन क्लेवर। बाकी देखते हैं बाकी तीन का मीनिंग, तो ऑब्स्टिनेट मतलब होता है जिद्दी, एंड प्राउड मतलब घमंडी, एंड स्टाउट मतलब होता है जो मजबूत होता है, साहसी होता है, बलवान होता है, वो उससे हम स्टाउट बोलते हैं। तो फोर्थ ऑप्शन राइट था इसका सिनोनिम कैनी का क्लेवर। बात करते हैं फोर फाइव नाइन की, ह्यूमन का राइट सिनोनिम बताना, सिंपैथिक होगा, स्पिरिट होगा, स्ट्रेट होगा या फिर सोर्स होगा। ह्यूमन का मतलब क्या होता है, ह्यूमन नेचर है उसका मतलब दयालु, दयालु आप बोलोगे, दया वाला, ठीक है। तो सिंपैथी इसका राइट हो जाएगा, सिंपैथिक मतलब दया भाव वाला। तो ऑप्शन नंबर वन राइट synonym था। बाकी तीन के मीनिंग देखें, स्पिरिट मतलब होता है आत्मा, एंड स्ट्रेट मतलब सीधा, एंड सोर्स मतलब होता है माध्यम। तो ऑप्शन नंबर वन इसका राइट सिनोनिम हो जाएगा फोर फाइव नाइन का।
बात करते हैं 460 की, सिंटिलेटिंग का मतलब यहाँ पे बताना है। ऑप्शन नंबर वन मूविंग होगा, इंटरेस्टिंग होगा, बर्निंग होगा या फिर ग्लिटरिंग होगा। सिंटिलेटिंग, सिंटिलेटिंग का मतलब यहाँ पे इसका मतलब होता है वेरी क्लेवर, कहीं कहीं पे इसका मीनिंग देता है क्लेवर, और कहीं पे आप बोल सकते हो अमेजिंग एंड इंटरेस्टिंग भी इसका मीनिंग आता है। Very clever, amusing and interesting, इसके अकॉर्डिंग देखें तो फोर्थ इसका ऑप्शन, सेकंड ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। कहीं पे इसका ऑप्शन नंबर फोर्थ भी सेना दिया हुआ है, तो दोनों ही आ, अगर मोस्ट सुटेबल की बात करें तो सेकंड वाले ऑप्शन राइट हो जाएगा, ठीक है। सिंटिलेटिंग का यहाँ पे इंटरेस्टिंग, एक बार इसे भी चेक कर लेना आप इसका राइट मीनिंग को, बट यहाँ पे ऑप्शन नंबर सेकंड इसका राइट हो जाएगा क्योंकि इस, इसका मीनिंग आप बोलोगे अम्यूजिंग भी बोल सकते हो और इंटरेस्टिंग, और वेरी क्लेवर भी इसका मीनिंग देता है। तो क्लेवर, अम्यूजिंग, इंटरेस्टिंग ये आपका इसका मीनिंग देता है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका राइट सिनोनिम हो जाएगा। बाकी देखते हैं मूविंग मतलब हिलता हुआ, एंड बर्निंग मतलब होता है जलना, एंड ग्लिटरिंग मतलब होता है चमचमाना, ठीक है, तो वो चीज़ भी है। तो आप 460 का सेकंड ऑप्शन राइट सिनोनिम है। 461 की बात करें, ट्रांजिएंट का राइट सिनोनिम बताना, चार ऑप्शन आपके पास है, फ्लीटिंग होगा, ट्रांसपेरेंट होगा, फीबल होगा या फिर फैंसीफुल होगा। ट्रांजिएंट मतलब होता है क्षणिक, क्षणिक का मतलब होता है थोड़े टाइम के लिए, ठीक है, थोड़े टाइम के लिए रुका हुआ, ठीक है, ट्रांजिएंट। तो फ्लीटिंग इसका राइट हो जाएगा, option number one right synonym. बाकी तीन की अगर मीनिंग की बात करें, ट्रांसपेरेंट मतलब जो तो है पारदर्शी, जिसे हमारे पर देख सकते हैं, फीबल मतलब कमजोर होता है, वीक, एंड फैंसीफुल क्या होता है, फैंसीफुल मतलब होता है काल्पनिक, इमेजनरी आप बोलोगे। तो 461 का फर्स्ट ऑप्शन इसका राइट सिनोनिम था। बात करते हैं 462 की, तो वॉरेसियस का राइट सिनोनिम बताना, हंग्री होगा, हेस्टी होगा, थ्रस्टी होगा या फिर ग्रेडी होगा। वॉरेसियस का मतलब क्या होता है, लालची इसको बोलते हैं। वॉरेसियस मतलब जो लालची हो बहुत ज़्यादा, ठीक है, लालची यानी ग्रेडी, ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका राइट सिनोनिम है। बाकी तीन देखते हैं, हंग्री होता है भूखा, हेस्टी मतलब होता है तेजी, जल्दबाजी में बहुत ही तेजी से, थ्रस्टी मतलब होता है प्यासा। तो 462 का फोर्थ ऑप्शन राइट है। एक और इंपॉर्टेंट चीज़, कमेंट सेक्शन में यस ज़रूर कमेंट करना जिसने अब तक के 450 सिनोनिम इससे पहले किए हुए हैं और आज को लगाते हुए 500 जिसके सिनोनिम कंप्लीट हो जाएंगे। तो हमने 500 सिनोनिम ही नहीं किए, इसके साथ हमने 2500 वर्ड भी कर दिए हैं, 2500 वर्ड भी किए हैं जिनका मीनिंग आपको पता होना चाहिए। तो जिसने भी 2500 वर्ड कर लिए तो कमेंट सेक्शन में यस ज़रा टाइप कर देना, देखते हैं कितने लोग यहाँ पे सीरियस हैं एग्जाम को लेकर। बात करते हैं 463 की, तो इम्पर्वियस का राइट यहाँ पे सिनोनिम बताना है। ऑप्शन नंबर वन ऑडेसियस होगा, हैप्जार्ड होगा, इम्पेनिट्रेबल होगा या फिर इलॉजिकल होगा। इम्पर्वियस का मीनिंग पहली बात तो अच्छा वर्ड है, इसका मतलब होता है प्रबल, प्रबल मतलब होता है जो साहसी हो, तो ऑप्शन नंबर वन इसका राइट हो जाएगा, ऑडेसियस इसका राइट सिनोनिम है। बाकी तीन का अगर मीनिंग की बात करें, हैप्जार्ड का मतलब क्या होता है, बेढंगा, एकदम जो सही तरीके से ना हो, यानी not, not in organised, organise for, या ऑर्गेनाइज सही तरीके से ना किया वो, यानी बेढंगा, बेढंगा मतलब जो अस्त व्यस्त टाइप का आप बोल सकते हो, ठीक है, हैप्जर्ड का बेढंगा यानी सही टाइप से ऑर्गेनाइज ना हो, तो वो चीज़ बोलते हैं हैप्जर्ड।
बाकी थर्ड वाला देखिए, इम्पेनिट्रेबल का मतलब क्या था? अच्छा वर्ड है इम्पेनिट्रेबल मतलब होता है नॉट अफेक्टेड, जो प्रभावित ना हो, यानी जिसे समझना मुश्किल हो तो उसे कहता है इम्पेनिट्रेबल। इलॉजिकल मतलब होता है अतार्किक, ठीक है, बिल्कुल ही तर्क पे आधार पे नहीं है, अतार्किक इसका राइट मीनिंग देता है हिंदी में। तो इम्पर्वियस का मतलब यहाँ पे प्रबल बोलो, साहसी बोलो, ऑडेशियस राइट है। हैप्जार्ड का बेढंगा होता है। इम्पेनिट्रेबल का मतलब होता है ये जिस अप्रभावित होना, एंड इनलॉजिकल मतलब होता है अतार्किक होना। तो हिंदी मीनिंग में थोड़ा सा यहाँ पे हिंदी में प्रॉब्लम हो सकता है, मेरी हिंदी थोड़ा वीक हो तो वो समझ में ना आए तो उस वर्ड को कमेंट सेक्शन में ज़रूर यहाँ पे टाइप कर सकते हो और पूछ सकते हो उसका राइट मीनिंग, तो उसके सिमिलर वर्ड जो भी होंगे वो मैं बता दूंगा आपको कमेंट सेक्शन में। बाकी को, कोई भी नया हो आप में से तो टेलीग्राम को ज़रूर ज्वाइन करना, टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। 464 की बात करें, पेर्यूज का मीनिंग यहाँ पे बताना है। ऑप्शन नंबर 1 ओवर यूज़ होगा, सेकंड ऑप्शन है एग्जामिन होगा, थर्ड ऑप्शन है अब्यूज़ होगा या फिर डिफ्यूज़ होगा। पेर्यूज का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है एग्जामिन करना, किसी को बहुत अच्छे से जांचना परखना। ऑप्शन नंबर सेकंड इसका राइट सिनोनिम होगा। ओवर यूज है ना, आवश्यकता से ज़्यादा आपका प्रयोग, अब्यूज़ मतलब गाली हो गया, डिफ्यूज़ मतलब शांत, डिफ्यूज़ कर देना, रोक देना या फिर शांत करना भी आप बोल सकते हो इस तरह। जैसे बॉम्ब डिफ्यूज़ होता है तो वो चीज़ आप कनेक्ट करना है, इसका राइट हिंदी मीनिंग, ठीक है। तो पेर्यूज का मतलब एग्जामिन करना होता है, ठीक है, आ, बारीकी से उस चीज़ को जांचना। 465 की बात करें तो एमिकेबल का राइट सिनोनिम आपको बताना है। फ्रेंडली होगा, हैप्पी होगा, परफेक्ट होगा या फिर जॉयस होगा। एमिकेबल का मतलब होता है आपका एकदम मित्र वाला, ठीक है, मित्रतापूर्ण व्यवहार करने वाला, यानी फ्रेंडली इसका राइट सिनोनिम है, फर्स्ट वाला ऑप्शन। बाकी तीन देखें, हैप्पी का मतलब खुश हो गया, परफेक्ट मतलब एकदम दक्ष हो गया, एंड जॉयस मतलब होता है खुशी। तो 465 का फर्स्ट ऑप्शन राइट है, एमिकेबल, याद रखना, फ्रेंडली बहुत बार आया हुआ है। पोरस बात करते हैं 466, पोरस का राइट सिनोनिम बताना। एडवेंचरस होगा, परमीबल हो गया, पंजेंट होगा या फिर कॉन्क्रीट होगा। पोरस का मतलब क्या होता है? पोरस मतलब होता है छिद्र, यानी छोटे छोटे जो छिद्र होते हैं उसे कहते हैं पोरस। एडवेंचरस मतलब खतरों से खेलने वाला, ठीक है। पंजेंट का मतलब तीखा होता है, कॉन्क्रीट मतलब कठोर होता है। इसका मतलब फर्स्ट सेकंड ऑप्शन का राइट हो जाएगा सिनोनिम। परमीबल होता है छिद्र, जैसे गैस होता है तो गैस में छोटे छोटे छिद्र होते हैं जहाँ से हमारी गैस आग, आग, आग निकलती है, यानी जहाँ पे हमारी जो होता है गैस बाहर आती है, तो वो चीज़ होता है परमीबल। तो पोरस का राइट हो जाएगा छिद्र, आपका राइट हिंदी मीनिंग इसका होता है, ठीक है। तो सेकंड ऑप्शन राइट सिनोनिम है। बात करते हैं 467 की, इंसिपिड का राइट सिनोनिम बताना है। ऑप्शन नंबर स्पाइसी होगा, ब्लेंड होगा, इंटरेस्टिंग होगा या फिर वार्म होगा। इंसिपिड का मतलब क्या होता है? टेस्टलेस, जिसमें कोई टेस्टी ना हो, ठीक है, बेस्वाद इसका राइट हिंदी मीनिंग है। अच्छा, चार ऑप्शन है, तो चारों में से सेकंड ऑप्शन इसका राइट सिनोनिम है ब्लेंड। स्पाइसी है, तीखा है, मतलब टेस्ट है इसमें, इंटरेस्टिंग है, अच्छा है, ठीक है, और यहाँ पे वार्म है, गर्म है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका राइट हो जाएगा सिनोनिम। ब्लेंड इसका राइट हो जाएगा, टेस्टलेस या कहीं कहीं पे इसका सिनोनिम देता है इंसिपिड का। तो 467 का सेकंड ऑप्शन राइट था। बात करते हैं 468 की। 468 आपका रहेगा कॉन्विलिस का मतलब यहाँ पे बताना है, राइट सिनोनिम बताना है। फर्स्ट ऑप्शन है डिमिनिश होगा, एडमोनिश होगा, रिकवर होगा या फिर कन्वे होता है। कॉन्विलिस का मतलब होता है एक टाइप से आ, रिकवर करना यानी बाहर निकलना किसी, जैसे कोई काफ़ी टाइम से बीमार है उसके बाद उसने क्या किया, क्या हुआ, वो रिकवर हो गया, ठीक हो गया, किसी चीज़ से आ, परेशानी से जूझ रहा है तो उससे वो बाहर निकल गया, या फिर एक टाइप से बाहर निकलना या फिर रिकवर होना। तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका राइट सिनोनिम देगा। बाकी आ, इसका मतलब पूरी तरह स्वस्थ होना है, तो ये आप कह सकते हो, या किसी चीज़ से बाहर निकलना भी है इसका हिंदी मीनिंग आप बोल सकते हो। फर्स्ट ऑप्शन है डिमनिस का मतलब होता है बहुत ही एकदम धुंधला सा, ठीक है। और एडमोनिश होता है वार्निंग, कन्वे मतलब क्या होता है, कन्वे करना एक टाइप से उस चीज़ को मनाना किसी को, कन्वे करना मतलब होता है पहुंचाना भी होता है, कन्वे करना पहुंचाना, ले जाना या किसी को कोई चीज़ देना, तो ये भी कन्वे आपका मीनिंग देता है। तो कॉन्विलिस का याद रखना फोर सिक्स एट का थर्ड ऑप्शन राइट हो जाएगा, रिकवर इसका राइट सिनोनिम हो जाएगा। फोर सिक्स नाइन की बात करें, गार्बल का राइट सिनोनिम बताना है, कंफ्यूज होगा, हाइड होगा, कम्युनिकेट होगा या फिर एक्सप्लेन होगा। गार्बल का मतलब क्या होता है, गार्बल का मतलब होता है पूरी तरह एकदम उलझा हुआ, जटिल आप बोलो, संदेह में बोलो, ठीक है, कंफ्यूज इसका राइट हो जाएगा, ठीक है, राइट सिनोनिम हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन। बाकी देखते हैं, हाइड मतलब छिपा हुआ, कम्युनिकेट करना एक टाइप से तालमेल करना, एक्सप्लेन मतलब व्याख्या होता है। तो फोर सिक्स नाइन का फर्स्ट ऑप्शन राइट था सिनोनिम। बात करते हैं फोर सेवन जीरो की, पिनाकल का राइट यहाँ पे सिनोनिम बताना, ऑप्शन नंबर वन कैप्सूल होगा, हार्ट होगा, समिट होगा या फिर पिट होगा। पिनाकल का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है चोटी, शिखर पे चोटी इसका राइट होता है सिनोनिम। थर्ड ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा समिट, इसके अकॉर्डिंग देखिए तो थर्ड ऑप्शन समिट इसका मतलब होता है चोटी, शिखर। कैप्सूल आपको पता है सिलेंडर का शेप या दवा आप बोलोगे, ठीक है। हार्ट मतलब आपको पता है, एंड पिट का मतलब यहाँ पे कि पिट का, पिट मतलब क्या होता है, गड्ढा, पिट मतलब होता है गड्ढा। तो पिनाकल का होता है चोटी यानी समिट, इसका राइट सिनोनिम हो जाएगा थर्ड वाला ऑप्शन। फोर सेवन वन ब्रूटलाइज का मीनिंग या बोलोगे ब्रूटलाइज का सिनोनिम बताना आपको, स्टर होगा, इल्ट्रीट होगा, डिवाइस होगा या फिर स्ट्राइक होगा। ब्रूटलाइज मतलब होता है निर्दयी, जो बहुत ही बुरा व्यवहार करता है। इसके अकॉर्डिंग देखिए तो सेकंड ऑप्शन राइट सिनोनिम है इल्ट्रीट। बाकी तीन के मीनिंग अगर बात करें, स्टिर का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है हलचल। डिवाइस का मतलब क्या होता है, वसीयतनामा, ये इसका राइट मीनिंग देखा, डिवाइस इसका मतलब वसीयतनामा, एंड स्ट्राइक मतलब हड़ताल आपका रहता है, ठीक है। तो फोर सेवन वन का ब्रूटलाइज निर्दयी यानी इल्ट्रीट आपका बहुत बुरा व्यवहार करने वाला, सेकंड ऑप्शन राइट इसका सिनोनिम हो जाएगा। बात करते हैं फोर सेवन टू की, क्विकन का राइट सिनोनिम बताना, एक्सेलरेट होगा, डिले होगा, हिंडर होगा या फिर स्टॉप होगा। क्विकिन का मतलब क्या होता है, तेजी से, गति में, ठीक है, तेज गति से आप बोलोगे। एक्सेलरेट बिल्कुल यहाँ पे राइट इसका सिनोनिम हो जाएगा फर्स्ट वाला। डिले मतलब धीरे, धीमा, स्टॉप मतलब रुका हुआ, हिंडर मतलब बाधा। तो फर्स्ट ऑप्शन राइट हो जाएगा क्विकिंग का, एक्सेलरेट तेजी से। किसी भी वर्ड के मीनिंग में डाउट हो तो बिल्कुल आप पूछ सकते हो। ट्वेंटी फाइव हंड्रेड आपने वर्ड किए तो बहुत ही अच्छा यहाँ पे सपोर्ट आपने किया। तो कंटिन्यू हम करेंगे, कल आप लेते हुए चलो कि एट फिफ्टी प्लस हमारे सिनोनिम रहेंगे टोटल। तो एट फिफ्टी प्लस का मतलब हो जाएगा कि आपके फोर थाउजेंड प्लस वर्ड के मीनिंग आपके हो जाएंगे, ठीक है। इससे भी ज़्यादा फोर फाइव यानी फोर्टी फाइव हंड्रेड प्लस वर्ड आप करोगे पूरे सिनोनिम वाले में। इसी तरह आपके एंटो भी होंगे तो उसमें काफ़ी वर्ड आएंगे। तो दोनों को अगर अच्छे से कर लिया सिनो और एंटो के सीरीज़ को, तो वोकैब सेक्शन में कोई भी वर्ड आता है आपका सिनोनिम में, एग्जाम में कोई भी वर्ड आपका आता है सिनो एंटो में, तो इससे बाहर मुझे नहीं लगता कि आपका आएगा। इसके अलावा टाइम मिलेगा तो बिल्कुल आपका जो एस पी अक्ष वाले Synonyms Series है उसे करेंगे, उसके सिनो एंटो करेंगे, और जो पैरामाउंट वाले सीरीज आपके सिनो एंटो है वो करेंगे। तो इसके बाद तीनों की अगर हमने कर लिए सिनो एंटो तो इसके बाहर से तो फिर लगता ही नहीं कि आपका आएगा। लेकिन जैसे आपने किरण के सिनो एंटो कंप्लीट कर लिया अच्छे से, उसके बाद आपने एम बी बुक आपने अच्छे से कर ली, उसके जो आ, एक्सरसाइज के लास्ट में जो दिए रहते हैं वर्ड मीनिंग वो अच्छे से कर लिए, तो कहीं ना कहीं इन दोनों से अगर दोनों बुक को अच्छे से कर लिया तो कहीं ना कहीं सिनो इनसे बाहर नहीं आएगा। इसके अलावा कोई भी जैसे एस पी अक्षी है वो के लिए बहुत अच्छी है, वो भी कर ली तो अच्छी बात है, ठीक है। या तो आप एस पी अक्षी प्लस किरण करो, या फिर एस पी अक्षी या फिर किरण प्लस एम बी करो, ठीक है। तो कोई भी बुक आप कर सकते हो, लेकिन अच्छे से करना वो चीज़ इंपॉर्टेंट है। फोर सेवन थ्री की बात करें, ट्रांजिएंट का राइट सिनोनिम बताना है, टेम्परेरी होगा, ड्यूरेबल होगा, टाइमली होगा या फिर ट्रांसपेरेंट होगा। ट्रांजिएंट का मतलब क्या होता है, ये भी ट्रांजिएंट का मतलब होता है थोड़े टाइम के लिए, थोड़े टाइम के लिए मतलब टेम्परेरी आप बोलोगे तो ऑप्शन नंबर वन इसका राइट सिनोनिम हो जाएगा। ड्यूरेबल मतलब जो चल रहा है अभी भी कंटिन्यू, टाइमरी मतलब समय से, एंड ट्रांसपेरेंट मतलब जो पारदर्शी हो। तो फोर सेवन थ्री का फर्स्ट ऑप्शन राइट सिनोनिम था। फोर सेवन फोर की बात करें तो फोर सेवन फोर का आपका रहेगा कॉम्पनसेट, कंपनसेट करना है, ठीक है। कंपाइल्ड होगा, मेकअप फोर होगा, रिजल्ट इन या फिर कंप्लीट होगा। कंपनसेट का मतलब क्या होता है, भरपाई करना। कोई नुकसान आपने किया उसके बाद उसकी आप भरपाई कर रहे हो तो वही आता होगा कंपनसेट होता है। कंपनसेट का मतलब होता है भरपाई करना, हर्जाना बनना, मेकअप फॉर इसका राइट सिनोनिम हो जाएगा सेकंड वाला ऑप्शन। बाकी तीन का मीनिंग देखें। कंपाइल का मतलब होता है ढेर, संग्रह, रिजल्ट इन, ठीक है, जो परिणाम होता है, कंप्लीट मतलब पूरा होता है। फोर सेवन फाइव की बात करें, रिटेलिएट का राइट मीनिंग यहाँ पे बताना है, राइट सिनोनिम बताना है। पार्डन होगा, करप्ट होगा, अवेंज होगा, रिजॉइस होगा। रिटेलिएट का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है बदला लेना, ठीक है, बदला लेना यानी अवेंज इसका राइट हो जाएगा सिनोनिम। बाकी पार्डन मतलब होता है क्षमा करना, करप्ट मतलब होता है भ्रष्टाचारी, एंड रिजॉइस मतलब होता है खुशी। फोर सेवन सिक्स आपका रहेगा एपिडेमिक, एपिडेमिक यहाँ पे रहेगा, ठीक है। इसका मतलब बताना है, राइट सिनोनिम बताना, एंडेमिक होगा, लोकल होगा, नेचुरल होगा या फिर वाइड स्प्रेड। थोड़ा सा यहाँ पे कंफ्यूजन होते हैं एपिडेमिक और एंडेमिक दोनों ही आपकी आ, एक बीमारी होती है, ठीक है। जैसे कोरोना है तो उसको हम क्या बोलेंगे, कोरोना का वो जो वर्ल्ड यानी एक बहुत ही बड़े स्तर पे फैली हुई है उसे कहते हैं एपिडेमिक, तो उसे कहते हैं एपिडेमिक यानी वाइड स्प्रेड इसका राइट सिनोनिम हो जाएगा। और जो एक छोटे से एरिया में फैली हुई है उसे कहते हैं एंडेमिक। तो थर्ड ऑप्शन इसका राइट सिनोनिम हो जाएगा। लोकल मतलब आपका पता ही है, एंड नेचुरल मतलब प्राकृतिक। बात करते हैं फोर सेवन सेवन क्यूरियस का राइट सिनोनिम बताना है। फर्स्ट ऑप्शन डाउटफुल होगा, इनक्विजिटिव होगा, सैड होगा या फिर सस्पिशियस हो गया। क्यूरियस मतलब होता है जो जिज्ञासु होता है, जानने को उत्सुक होता है, कुछ ना कुछ जानने को उत्सुक, तो उसे कहते हैं क्यूरियस पर्सन, ठीक है। तो इसके राइट, इसके अकॉर्डिंग देखें सेकंड ऑप्शन राइट सिनोनिम इसका होगा इनक्विजिटिव, जिज्ञासु। डाउटफुल संदेह होता है, सैड दुखी होता है, सस्पिशियस मतलब होता है संदेह में।
फोर सेवन एट कैंडिड का राइट सिनोनिम बताना है, कैंडिड, ठीक है। ऑनेस्ट होगा, ग्रेडी होगा, डिसऑनेस्ट होगा या फिर सेक्रेटिव होगा। कैंडिड वर्ड बना हुआ है, कैंडिड, कैंडिड से ही कैंडिडेट वर्ड बना हुआ है, मतलब जो सच्चा हो, ईमानदार था, उसी को हम चुनते हैं। तो कैंडिड का ऑनेस्ट यहाँ पे राइट सिनोनिम हो जाएगा। फर्स्ट वाला ऑप्शन। ग्रेडी मतलब लालची होता है, सिक्रेटिव मतलब गुप्त में आ, या छिपाया हुआ, एंड डिसऑनेस्ट मतलब होता है जो ईमानदार ना हो, बेईमान। तो फर्स्ट ऑप्शन राइट सिनोनिम था फोर सेवन एट का। फोर सेवन नाइन की बात करें, four second option number one, nature nurture होगा, नेग्लेक्टेड होगा, पार्डन होगा या फिर अबंडन होगा। अच्छा, फोर सेक का मतलब क्या होता है? फोर सेक मतलब होता है छोड़ देना, कोई भी चाहे गिव अप करना, छोड़ देना, अबंडन यहाँ पे राइट हो जाएगा। इसके बाद नर्चर मतलब पालन पोषण, नेग्लेक्टेड मतलब होता है अनदेखा करना, लापरवाह बोलोगे, केयरलेस भी बोल सकते हो इसे, एंड पार्डन मतलब होता है क्षमा से उस दोष मुक्त करना, यानी उसे क्षमादान करना, क्षमा देना, क्षमा करना, ठीक है। कोई भी उसने अपराध किया तो उसे क्षमा करना, यानी आपने उसे पार्डन कर दिया, उसे दोष मुक्त कर दिया। तो एक्विट भी इसका मीनिंग होगा, पार्डन का बोल सकते हो। तो फोरसिक मतलब छोड़ देना, त्याग देना, एबंडन इसका right option number four most suitable था, तो फोर्थ ऑप्शन इसका राइट सिनोनिम हो जाएगा। फोर एट जीरो की बात करें, विवेशियस का राइट यहाँ पे सिनोनिम बताना है, लोनली होगा, लाइवली होगा, ब्यूटीफुल होगा या फिर ब्रूडिंग होगा। विवेशियस का मतलब क्या होता है? विवेशियस का मतलब होता है ऊर्जावान, ऊर्जा मतलब जो एक्टिव हो, एक्टिव हो का मतलब लाइवली, यहाँ पे ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पे राइट सिनोनिम देगा। बाकी तीन का मीनिंग लोनली मतलब अकेला हो गया, ब्यूटीफुल मतलब सुंदर होगा, एंड ब्रूडिंग मतलब बच्चे, ब्रूडिंग बच्चे, ब्रूड का मतलब क्या होता है? बच्चों से ये कनेक्ट, आप बच्चे आप बोल सकते हो, ब्रूड का मतलब बच्चा यहाँ पे होता है, ठीक है, बच्चे। बात करते हैं फोर एट वन की, एमिएबल का राइट सिनोनिम बताना, रूड होगा, कर्ट होगा, फ्रेंडली होगा या फिर एनॉइड होगा। एमिएबल मतलब क्या होता है? जो मिलनसार वाला होगा, फ्रेंडली नेचर वाला होगा, ठीक है। तो रूड का मतलब इसके अकॉर्डिंग है थर्ड ऑप्शन राइट सिनोनिम हो जाएगा फ्रेंडली। अच्छा, रूड का मतलब क्या था? रूड मतलब जो एकदम रूखा असिस्ट होगा, जो एक शिष्टा, एक होता है शिष्ट आचरण वाला, अच्छे आचरण वाला, एक होता है रूड वाला, जो असिस्ट यहाँ पे राइट हिंदी मीनिंग रहता है इसका। कर्ट मतलब रूखा होता है, एनोई मतलब परेशान, ठीक है, करना। तो फोर्थ थर्ड ऑप्शन राइट हो जाएगा, एमिएबल फ्रेंडली नेचर, मिलनसार वाला, मित्रतापूर्ण व्यवहार करने वाला, तो थर्ड इसका राइट सिनोनिम हो जाएगा। बात करते हैं फोर एट टू की, पेटिशन का राइट सिनोनिम बताना, रोटेशन होगा, एडमिनिस्ट्रेशन होगा, अपील होगा या फिर वोकेशन होगा। पेटिशन का मतलब क्या होता है? पेटिशन मतलब होता है याचिका करना, आ, याचिका, इसका राइट मीनिंग देता है याचिका, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग देखें थर्ड ऑप्शन राइट इसका सिनोनिम हो जाएगा अपील। रोटेशन मतलब होता है घुमावदार, एडमिनिस्ट्रेशन मतलब होता है शासन, एंड वोकेशन का मतलब क्या होता है? व्यवसाय, वोकेशन मतलब उसका व्यवसाय क्या है। तो थर्ड ऑप्शन राइट इसका सिनोनिम हो जाएगा फोर टू एट का। बात करते हैं फोर एट थ्री की, प्रोपोजिशन, इसका राइट सिनोनिम बताना, फर्स्ट ऑप्शन इंटीमेशन होगा, प्रोटेस्टेशन होगा, प्रपोजल होगा या फिर इन्विटेशन होगा।
प्रोपोजिशन का राइट यहाँ पे सिनोनिम बताना। प्रोपोजिशन का मतलब होता है प्रपोजल, यानी एक टाइप से प्रपोजल इसका राइट हो जाएगा, ठीक है, प्रपोजल, ठीक है। तो प्रपोजल का मतलब आपको पता है, और ऑफर करना कोई चीज़, ठीक है। तो बाकी तीन का मीनिंग देखें। इंटीमेशन क्या होता है? इंटीमेशन, इंटीमेशन का मतलब होता है सूचना, तुरंत कोई चीज़ सूचना देना। प्रोटेस्ट करना यानी बचाना, और इनविटेशन आपको पता है। तो प्रोपोजिशन का प्रपोजल इसका राइट मीनिंग होगा, थर्ड ऑप्शन। बात करते हैं 484 की। 484 की बात करें तो विवेशियस अभी हमने पढ़ा हुआ है, इससे पहले आ चुका है। इमेजिनरी होगा, लाइवली होगा, परसेप्टेबल होगा या फिर लैंग्वेज। अभी मैंने बोला था कि विवेशियस का मतलब होता है ऊर्जावान, लाइवली यहाँ पे राइट हो जाएगा, एकदम फुर्तीला भी आप बोलोगे। इमेजिनरी काल्पनिक होता है, परसेप्टेबल होता है, ठीक है, जिसे हम ग्रहण कर सकते हैं। लैंग्वेज का मतलब क्या होता है, एकदम सुस्त आलसी आप बोलोगे, ठीक है, उस चीज़ को हम बोल सकते हो लेंथी, सुस्ती लेजी आप बोल सकते हो लैंग्वेज को, ठीक है। तो विवेशियस का मतलब ऊर्जावान, तो बिल्कुल आपका third option, second option right हो जाएगा लाइवली। बात करता है 485 की। स्पोरेडिक का मतलब यहाँ पे बताना, right meaning right synonym, timely होगा, स्कैटर्ड होगा, फ्रीक्वेंट होगा या फिर इररेलिवेंट होगा। स्पॉटिक का मतलब क्या था? स्पॉटिक का मतलब होता है बिखरा हुआ, ठीक है, बिखरा हुआ यानी इसके अकॉर्डिंग देखें सेकंड ऑप्शन राइट मीनिंग इसका देता है स्कैटर्ड। बाकी टाइमली मतलब होता है समय पर, फ्रीक्वेंट मतलब कभी कभार, इररेलिवेंट यानी असंगत, जो बिल्कुल मैच नहीं करता, असंगत हो, ठीक है, उसे कहते हैं इररेलिवेंट पर्सन, ठीक है, इररेलिवेंट यहाँ पे रहता है। तो स्पॉटिक याद रखना, इसका मतलब होता है बिखरा हुआ, एकदम तितर बितर बिखरा हुआ, फैला हुआ। तो स्कैटर्ड राइट इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकंड 485 का। 486 की अगर बात करें, परजर्व का मतलब यहाँ पे बताना, इसका राइट मीनिंग बना परजिवर, ठीक है, फिकल होगा, परसिस्ट होगा, कंस्टेंट होगा या फिर पोलाइट होगा। फॉरजीवर का मतलब होता है एकदम कंटिन्यू, लगातार कोई चीज़ है आ, चल रहा है तो उसे कहते हैं परजीवर, कंटिन्यू कोई चीज़ चलना। परसिस्ट का राइट हो जाएगा, परसिस्टेंट मतलब लगातार, कंटिन्यू अभी भी वो चीज़ है। तो राइट मीनिंग इसका देता है सेकंड ऑप्शन। बाकी तीन का मीनिंग देखें, फिकल मतलब होता है जो चंचल होता है, चेंज होने वाला होता है, चेंजेबल आप बोलोगे। कांस्टेंट मतलब स्थिर, और पोलाइट का मतलब होता है एकदम विनम्र। तो option number second right synonym था 486 का। सिनोनिम नंबर अगर बात करें आज का 487 का, वो है आपका रहेगा एडिक्वेट। चार ऑप्शन आपके पास दिए हुए हैं, सुटेबल होगा, कैपेबल होगा, अप्रोप्रिएट होगा या फिर इनफ होगा। एडिक्वेट का मतलब होता है कि पर्याप्त, जितनी ज़रूरत थी उतनी हमें मिल चुका है। एडिक्वेट मतलब पर्याप्त। इसके अकॉर्डिंग देखें तो इनफ राइट हो जाएगा फोर्थ ऑप्शन। सुटेबल मतलब होता है हमारे अनुकूल है नहीं है, अनुकूल है जो चीज़ सुटेबल है, लायक हो, अपने अनुकूल कोई चीज़ होना। कैपेबल मतलब योग्य है, अप्रोप्रिएट का मतलब होता है उचित। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका राइट था, एडिक्वेट का पर्याप्त यानी इनफ। 488 की बात करें तो यर्न का राइट सिनोनिम बताना, चार ऑप्शन आपके पास है, टू अर्न होगा, टू क्रैव होगा, टू रिग्रेट होगा, टू यान होगा।
यर्न का मतलब क्या होता है? यर्न का मतलब होता है किसी चीज़ की तीव्र इच्छा, यानी डिज़ायर, स्ट्रॉन्ग डिज़ायर आप बोलोगे, ठीक है। बट डिज़ायर यहाँ पे दिया नहीं, इसके अकॉर्डिंग यहाँ पे सेकंड ऑप्शन यहाँ पे राइट हो जाएगा, तीव्र इच्छा किस चीज़ की। टू अर्न मतलब कमाना, रिग्रेट मतलब पश्चाताप, एंड याउन मतलब होता है एक टाइप से जम्भाई लेना, ठीक है, तो याउन से बोलते हैं। तो सेकंड ऑप्शन राइट है इसका क्रैप यान का। फोर एट नाइन की बात करें ट्रांसमिशन, ओके, चार ऑप्शन दिए हुए, एडमिनिस्टर होगा, कन्वीनियंस होगा, कनेक्ट होगा या फिर डिस्कनेक्ट होगा। ट्रांसमिशन क्या होता है? संचार, आदान प्रदान, एक ट्रांसमिट करना, एक चीज़ से दूसरी चीज़ में उस चीज़ से चेंज करना। और कन्वीनियंस यहाँ पे राइट हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सेकंड, कन्वीनियंस इसका राइट मीनिंग देगा सेकंड वाला ऑप्शन, ठीक है। तो इस चीज़ को इंपॉर्टेंट है, ये चीज़ आप देख लेना। फोर एट नाइन का सेकंड ऑप्शन राइट हो जाएगा, ट्रांसमिशन का कन्वीनियंस, ठीक है। अब बाकी हम देखते हैं यहाँ पे आ, बाकी तीन का एडमिनिस्ट्रेटर शासन होता है, ठीक है, कनेक्ट जोड़ना होता है और डिस्कनेक्ट करना आपका अलग करना होता है, ठीक है। तो याद रखना ट्रांसमिशन का कन्वीनियंस राइट मीनिंग यहाँ पे हो जाएगा, सेकंड ऑप्शन राइट सिनोनिम हो जाएगा। बात करते हैं फोर नाइन जीरो की, मिंडर, इससे पहले के सिनोनिम वाले में आ चुका है काफ़ी बार मिंडर। ब्लो होगा, कर्व होगा, बैंड होगा या फिर विंड होगा। मिंडर का मतलब क्या होता है? एकदम घुमावदार, टेढ़ा मेढ़ा बोलो या फिर घुमावदार। तो यहाँ पे सेकंड ऑप्शन राइट हो जाएगा कर्व। ब्लो मतलब क्या होता है? हवा का झोंका, ब्लो। बैंड मतलब क्या होता है? मुड़ा हुआ, ठीक है। एंड विंड का मतलब क्या होता है? हवा। लेकिन बैंड और कर्व में क्या अंतर है? कर्व का मतलब यहाँ से एक टाइप टेढ़ा मेढ़ा भी आप बोल सकते हो, एकदम घुमावदार, ठीक है। और बैंड का मतलब क्या होता है? बैंड इस टाइप से, ठीक है, एकदम बिल्कुल ही एक शेप में। तो यहाँ पे कोई शेप नहीं होती, तो इसलिए कर्व यहाँ पे राइट इसका सिनोनिम नहीं होगा, सेकंड वाला ऑप्शन। फोर नाइन वन की बात करें तो जैबर का राइट सिनोनिम बताना, चार ऑप्शन है, एलोक्वेंट होगा, चैटर होगा, टॉक हो गया या फिर स्पीक होगा। जैबर मतलब जो बहुत ज़्यादा बोलने वाला होगा, ठीक है, बहुत ज़्यादा बातूनी आपका राइट हिंदी मीनिंग देता है, चैटर राइट हो जाएगा सेकंड वाला। एलोक्वेंट मतलब जो बोलने में कुशल हो, दक्ष हो, मतलब अच्छा बोलता हो, ठीक है। और बातूनी अच्छा बोलने में अंतर है, वो चीज़ दो बहुत ज़्यादा अंतर है। तो टॉक मतलब बोलना होता है, खाली बोलने में भी अंतर है, स्पीक मतलब बोलना होता है। तो बाकी चारों ऑप्शन कहीं ना कहीं मैच करें, लेकिन एक बातूनी होता है और एक बोलना होता है, वो दोनों में बहुत ज़्यादा आपका अंतर है। तो जैबर का चार बातूनी होता है, बहुत ज़्यादा बोलने वाला, कंटिन्यू बोलने वाला, तो यहाँ पे चैटर राइट हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकंड। फोर नाइन टू की बात करें, जेलस का यहाँ पे राइट सिनोनिम बताना है, इंटरेस्टेड होगा, हेट्रेड होगा, एनवी होगा या फिर एडमायर होगा। अच्छा, जेलस का मतलब होता है ईर्ष्यालु, इसके अकॉर्डिंग देखें थर्ड ऑप्शन राइट हो जाएगा एनवी। जेलस होगा अपनी चीज़ों को खोने से, और एनवी होता है दूसरे को पास है अपने पास नहीं है, उससे आपका ये दोनों का अलग अलग मीनिंग होता है। मीनिंग हिंदी में दोनों ईर्ष्यालु होते हैं, लेकिन अलग अलग यहाँ पे उसका मीनिंग देता है। जेलस होता है खुद की चीज़ों को खोने से जो डर होता है वो होता है जेलस। एनवी होता है दूसरे के पास है अपने पास नहीं है, तो वो आपका एनवी होता है। बाकी तीन का मीनिंग देखते हैं। इंटरेस्टेड मतलब होता है आपका रुचि वाला, ठीक है, इंटरेस्टिंग है। और हेट्रेड घृणा हो गया, एडमायर प्रशंसा हो गया। तो ऑप्शन नंबर थर्ड राइट था जेलस का एनवी। 493 की बात करें गली का यहाँ पे गुली, ठीक है, इसका राइट मीनिंग बताना है, सिनोनिम बताना है, कनिंग होगा, केयरफुल होगा, केयरलेस होगा या फिर ग्रीडी। इसका मतलब होता है बहुत चालाक, चालाक चतुर, यानी ऑप्शन नंबर वन इसका राइट हो जाएगा सिनोनिम कनिंग। केयरफुल सावधान, ग्रीडी लालची, केयरलेस लापरवाह। 494 आज का रहेगा फ्यूटिलिटी, बताना है राइट मीनिंग, यूजलेसनेस होगा, इनसिग्निफिकेंस होगा, इरेलीवेंस होगा या फिर अनइम्पॉर्टेंट। अच्छा, फ्यूटिलिटी का मतलब होता है निरर्थक, निरर्थक मतलब होता है यूजलेस, जिसका कोई यूज ही ना हो, ठीक है, यूजलेस आपका ऑप्शन नंबर वन राइट सिनोनिम हो जाएगा। इनसिग्निफिकेंट जो महत्वपूर्ण ना हो, इरेलीवेंस जो संगत ना हो, मिलता जुलता ना हो, असंगत आप बोल सकते हो। अनइम्पॉर्टेंट भी वही आपका रहेगा जो इनसिग्निफिकेंट, अमहत्वपूर्ण। तो ऑप्शन नंबर वन राइट था फ्यूटिलिटी का यूजलेस। S H A M sham का यहाँ पे राइट सिनोनिम बताना, रियल होगा, जेन्युइन होगा, ऑथेंटिक होगा या फिर फेक होगा। तो इसका मतलब होता है नकली यानी फेक, इसका राइट हो जाएगा सिनोनिम। बाकी तीन का मीनिंग सेम है, रियल वास्तविक, जेन्युइन वास्तविक है, ऑथेंटिक वास्तविक यहाँ पे राइट होता है। तो शाम का याद रखना फेक इसका राइट हो जाएगा सिनोनिम। अच्छा, आर्डियस का बताना, आर्डुअस का ट्रबलसम होगा, ग्लूमी होगा, डिफिकल्ट होगा या फिर पेरिलस होगा। आर्डुअस का मतलब होता है हार्ड, कठोर, डिफिकल्ट इसका राइट हो जाएगा सिनोनिम, थर्ड ऑप्शन। ट्रबलसम मतलब होता है मुसीबत, ग्लूमी मतलब उदास एंड पेरिलस का मतलब होता है डेंजरस, खतरनाक। 497 है आज का गार्निश, इसका राइट सिनोनिम बताना, ऑनर होगा, रिस्पेक्ट होगा, ओबे होगा, एडॉन होगा। गार्निश का मतलब होता है सजाना, तो एडॉन इसका राइट सिनोनिम हो जाएगा फोर्थ वाला ऑप्शन। ऑनर होता है सम्मान, रिस्पेक्ट सम्मान, ओबे मतलब होता है आज्ञा का पालन करना या मानना कोई चीज़। तो फोर्थ ऑप्शन इसका राइट सिनोनिम देगा, गार्निश का मतलब सजाना, तो एडॉन इसका राइट हो जाएगा फोर्थ वाला ऑप्शन। 498 की बात करें, अबेंडन का राइट सिनोनिम बताना है, एक्सक्यूज होगा, फोरसेक होगा, अर्ज होगा या फिर रिस्क होगा। अबेंडन का मतलब होता है छोड़ना, अभी हमने पढ़ा था, इससे पहले आ चुका है फोरसेक जहाँ पे इसका राइट सिनोनिम था। एक्सक्यूज मतलब माफ़ करना, अर्ज मतलब विनती करना है, रिस्क मतलब होता है खतरा मोल लेना। तो 498 हमारा हो चुका है। बात करते हैं आपका सिनोनिम नंबर 499, ऑडियस का राइट सिनोनिम बताना है, हेटफुल होगा, रोटन होगा, इनफेमस होगा, फेक। ऑडियस का मतलब होता है घृणा करना, नफरत करना, तो इसके according first option right synonym है। रोटन मतलब होता है एकदम बासी, सड़ा गला आप बोलोगे। इनफेमस अप्रसिद्ध और सिक मतलब होता है बीमार। फोर आज का आपका सिनोनिम नंबर है 500, यानी आज हमने 2500 वर्ड कर लिए हैं, ठीक है। तो जिसने भी कंप्लीट आपकी 10 वीडियोस लगातार देखी है, कमेंट सेक्शन में एक बार बताना, यस टाइप कर देना कि देखी है या नहीं। देखते हैं, देखते हैं कितने लोग एग्जाम को लेकर सीरियस हैं। और इस बार जो वैकेंसी आपकी ग्रेड डी में 800 प्लस आपका है, हो जाएगा, टेंटेटिव है तो बढ़ जाएंगी, और ग्रेड सी में 100 प्लस। तो बहुत अच्छे यहाँ पे मौका है, जिसका भी एग्जाम है 2020 वाला, एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, इस चीज़ को यूज़ करना है, इसका फ़ायदा उठाना है और इस बार सिलेक्शन लेना है। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, हर एक वीडियो को अच्छे से देखना है, सीरियस होके स्टडी करनी है, और जो भी है कि हर एक वीडियो को इंपॉर्टेंट देनी है। जितने भी वीडियो मैं बनाता हूँ कोशिश करना हूँ कि हर एक वीडियो में अपना पूरा एफर्ट दूँ और लगाता भी हूँ, और इस चीज़ को आप अप्रिशिएट भी करते हो और कहीं ना कहीं ये चीज़ आपका बताता है कमेंट सेक्शन, ठीक है। कमेंट सेक्शन ये चीज़ बताता है और लाइक बताता है कि कितना आपको वीडियो पसंद आई और क्या चीज़, क्या आप चाहते हो आगे वीडियो कंटिन्यू आए या ना आए, ये सभी चीज़ें डिस्कस, ये सभी चीज़ें पता चलती है मुझे आपके कमेंट सेक्शन में। जितना आप सपोर्ट करते हो उस चीज़ से, साथ में लाइक करके अपना जो प्यार देते हो उस चीज़ से, ठीक है। तो आज का 500 है, ठीक है। रिपील क्या है, राइट यहाँ पे सिनोनिम बताना, एक्सेप्ट होगा, कैंसिलेशन होगा, रिजेक्शन, रिजेक्शन। रिपील का मतलब होता है किसी कानून या लॉ को तोड़ने वाला, तो ये होता है रिपील। तो कैंसिलेशन राइट हो जाएगा सेकंड वाला ऑप्शन इसका राइट सिनोनिम। एक्सेप्ट स्वीकार करना, रिजेक्ट हो गया एक टाइप से, आ, कोई आपका एप्लीकेशन होता है, कोई कोई चीज़ है तो वो आप रिजेक्ट करते हो तो वहाँ पे रिजेक्शन आपका यूज़ करते हैं। डिजेक्ट मतलब होता है निराशा, होपलेसनेस इसका राइट होता है, ठीक है, इसका मीनिंग। तो फाइव जी फाइव हंड्रेड का राइट हो जाएगा cancellation, option number second right synonym. बाकी क्लास नंबर 11 में हम डिस्कस करेंगे सिनोनिम नंबर 501 से। तो कोई भी क्वेश्चन में, कोई भी वर्ड में डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हो या फिर टेलीग्राम पे। कोई भी नया हो तो टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन करना, लिंक आपका डिस्क्रिप्शन मिल जाता है, ताकि कोई भी अपडेट होता है या कोई पीडीएफ होती है तो वो मैं वहाँ पे शेयर करता हूँ। बाकी मिलते हैं क्लास नंबर 11 में। बाकी सपोर्ट के लिए, प्यार के लिए और इतना कंटिन्यू वीडियो देखने के लिए उसके बहुत बहुत धन्यवाद। बाकी ऑल द बेस्ट एग्जाम के लिए और अच्छे से प्रिपरेशन करो। बाकी इस मौके को जाने मत देना, जितना हो सके उतना रिवीजन करना और हर एक टॉपिक को, हर एक वीडियो को अच्छे से सीरियस होके देखना, ठीक है। धन्यवाद, बाय।